नमस्ते छात्रों, हमारे YouTube channel IndiaOldDays में आपका स्वागत है। आज मैं आपको इस वीडियो में आद्य ऐतिहासिक काल के बारे में पढ़ाऊंगी। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, हमने भारतीय इतिहास के काल विभाजन के बारे में पहले पढ़ लिया है। आपको मैं संक्षिप्त रूप में यहाँ पर बताऊंगी कि भारतीय इतिहास का जो काल विभाजन है यह है तीन कालों में बांटा गया है। वह कौन कौन से? प्रागैतिहासिक काल, जिसे पाषाण काल भी कहा गया है। अगला आता है आद्य ऐतिहासिक काल और तीसरे नंबर का है ऐतिहासिक काल। तो जो प्राग ऐतिहासिक काल है इसको भी तीन भागों में बांटा गया है। वो कौन कौन से हैं? पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल। तो प्राग ऐतिहासिक काल है, इसको हमने कंप्लीट कर लिया है, आप वहाँ पे देखिएगा। और आज अभी जो इस वीडियो में हम पढ़ रहे हैं वो है ये वाला काल, यह है आधे ऐतिहासिक काल। ठीक है, तो सबसे पहले तो बात यह है कि आधे ऐतिहासिक काल कहते किसको हैं। तो आधे ऐतिहासिक काल वह काल था जिसमें पुरातात्विक साक्ष्य और लिखित साक्ष्य दोनों मिले हैं। लेकिन आधे ऐतिहासिक काल में क्या है कि जो इन्फॉर्मेशन है वो हमें पुरातात्विक स्रोतों से ही मिलती है। क्यों? क्योंकि जो लिखित साक्ष्य हैं वो पढ़े नहीं गए। एग्जाम्पल के तौर पे हम देख सकते हैं हड़प्पा काल की लिपि। तो जो हड़प्पाई लिपि है वो पढ़ी नहीं जा सकी, लिखी उस समय की गई है लेकिन पढ़ी नहीं गई है। इसी प्रकार से वेद, तो वेदों को उस समय पढ़ा नहीं गया था, ना ही लिखा गया था। लोग वहाँ क्या है, वेदों को सुनते थे, धीरे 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 उनमें विकास करते गए, आगे से आगे एक दूसरा सुनता गया और पीढ़ी दर पीढ़ी वेद चलते रहे। उसके बाद क्या होता है कि चार सौ ईसा पूर्व में क्या होता है कि जो वेद व्यास जी हैं वो वेदों को संकलित करते हैं, उनको लिखते हैं। लेकिन हम सिंधु घाटी सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता और जो वैदिक काल है इनको आधे ऐतिहासिक काल में ही रखते हैं। अब जैसे ये जो आपका पहले का जो है प्राग ऐतिहासिक काल, उसमें तो ओनली पुरातात्विक साक्ष्य ही थे, कोई लिखित साक्ष्य नहीं मिला है। लेकिन आधे ऐतिहासिक काल में पुरातात्विक साक्ष्यों के साथ साथ हमें लिखित साक्ष्य भी मिले हैं, लेकिन वो पढ़े नहीं गए। और ऐतिहासिक काल में पुरातात्विक साक्ष्य और आपके जो लिखित साक्ष्य वो दोनों मिले और लिखित साक्ष्य पढ़े भी गए हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पर अब पढ़ेंगे आधे ऐतिहासिक काल।
तो आधे ऐतिहासिक काल है, इसको इंग्लिश में क्या कर, क्या कहते हैं? Proto history, proto historic age, ठीक है। तो आधे ऐतिहासिक काल, प्राग ऐतिहासिक काल व ऐतिहासिक काल के मध्य का समय है। ये वो समय है जब मनुष्य ने खाना प्राप्त करने के लिए खेती करना प्रारंभ कर दिया था, ठीक है। देखिएगा थोड़ा सा हम पहले देख लेते हैं, आपको पढ़ने में याद करने में इजी रहेगा। जो आपका प्राग ऐतिहासिक काल है उसको भी तीन भागों में हमने पढ़ा है। वो कौन कौन से थे? पूरा पाषाण काल, तो पूरा पाषाण काल मनुष्य शिकार करता है। फिर आता है मध्य पाषाण काल, उसमें वह खेती करना सीखता है, ठीक है ना, विस्तृत तौर पे खेती नहीं करता वो। फिर क्या आता है नवपाषाण काल, तो नवपाषाण काल में क्या मनुष्य वह पशुपालक और कृषि कार्य करने वाला बन जाता है और अधिक मात्रा में अन्न का उत्पादन भी करने लग जाता है, पशुओं को भी रखना वह प्रारंभ कर देता है। और इसी प्रकार इसी क्रम में वह क्या है और ज़्यादा विकसित होता जाता है और ऐसा करते करते आधे ऐतिहासिक काल तक मनुष्य वह विस्तृत स्तर पर खेती करना प्रारंभ कर देता है, ठीक है। तो ये वो समय है जब मनुष्य ने खाना प्राप्त करने के लिए खेती करना आरंभ कर दिया था, अर्थात विस्तृत तौर पर खाना खेती करना तो वह आपके इसमें प्राग ऐतिहासिक काल में कर देता है, जिसका अंतिम भाग है नवपाषाण काल। लेकिन अब क्या है, विस्तृत तौर पर वह खेती कर रहा है। यह मनुष्य के सांस्कृतिक विकास का दौर है। इस काल में लेखक कला के प्रचलन के बाद भी लेख पढ़े नहीं जा सके। उस समय के जो लेख लिखे गए हैं वो पढ़े नहीं गए, ठीक है ना। इस काल के संबंध में जानकारी पुरातत्व पर ही निर्भर है, अतः हम कह सकते हैं कि यह उस समय का इतिहास है जो ऐतिहासिक काल के पहले का है, तथा जब लिपि व अक्षर उस समय के लोगों को ज्ञात थे, लेकिन हम लोग उसे पढ़ नहीं पाए, ठीक है ना। वह काल आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत आता है। इसमें सिंधु घाटी सभ्यता व वैदिक संस्कृति को रखा गया है। और जो आपका आद्य ऐतिहासिक काल है इसका समय तीन हजार ईसा पूर्व से छह सौ ईसा पूर्व के मध्य माना जाता है। अब देखिएगा आधे ऐतिहासिक काल है, इसको दो भागों में बांट सकते हैं। वो कौन कौन से हैं दो भाग? सिंधु घाटी सभ्यता जो 2500 ईसा पूर्व से 1500 ईसा पूर्व, इसको हड़प्पा सभ्यता भी कहा गया है। और दूसरा आपका है वैदिक काल जो 1500 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व का समय था। अब देखिए वैसे तो जो सिंधु घाटी सभ्यता है ये बहुत ही बड़ा टॉपिक है और एग्जाम की दृष्टि से भी बहुत इम्पोर्टेंट है। अब हम इस वीडियो में आपको सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में संक्षिप्त तौर से बताएंगे, आगे इसके बारे में विस्तृत तौर से भी आपको पढ़ाया जाएगा। ऐसे ही वैदिक काल के बारे में भी हम इस वीडियो में आपको संक्षिप्त रूप से ही बताएंगे, आगे हम विस्तृत तौर से इन दोनों चैप्टर्स को आपको अच्छे से समझाएंगे। तो देखिएगा सिंधु घाटी सभ्यता, तो विश्व की प्राचीन नदी घाटी सभ्यताओं में से सिंधु घाटी सभ्यता एक सभ्यता है जो मुख्य रूप से दक्षिण एशिया के उत्तर पश्चिमी क्षेत्रों में, जो आज तक उत्तर पूर्व अफगानिस्तान, पाकिस्तान के उत्तर पश्चिम और उत्तर भारत में फैली है। हड़प्पा सभ्यता मिस्र, मेसोपोटामिया एवं चीन की प्राचीन सभ्यताओं के समकालीन थी। तो कई बार परीक्षा में पूछा गया क्वेश्चन है ये कि जो हड़प्पा सभ्यता है ये कौन सी सभ्यताओं के समकालीन है, वो है मिस्र सभ्यता, मेसोपोटामिया और चीन की प्राचीन सभ्यता। ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता का क्षेत्र अत्यंत व्यापक था। आरंभ में हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की खुदाई से इस सभ्यता के प्रमाण मिले हैं। अतः विद्वानों ने इसे सिंधु घाटी की सभ्यता का नाम दिया। सिंधु घाटी सभ्यता को सिंधु घाटी की सभ्यता का नाम क्यों दिया? क्योंकि यह क्षेत्र सिंधु और उसकी सहायक नदियों के क्षेत्र में आते हैं। अब देखिए बाद में जो है रोपड़, लोथल, कालीबंगा, वनमाली, रंगापुर, धौलावीरा और राखीगढ़ी भी सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख केंद्र थे। इन सभी क्षेत्रों में भी इस सभ्यता के अवशेष मिले जो सिंधु और उसकी सहायक नदियों के क्षेत्र से बाहर थे। कौन कौन से हैं वो क्षेत्र? वह जैसे रोपड़ है, लोथल, कालीबंगा, राखीगढ़ी, मोहनजोदड़ो, वनमाला, रंगापुर आदि क्षेत्र। इतिहासकार इस सभ्यता का प्रमुख केंद्र हड़प्पा होने के कारण, तो देखिए सिंधु घाटी सभ्यता का जो प्रमुख केंद्र है वह हड़प्पा नगर है, इसलिए इस सभ्यता का नाम हड़प्पा सभ्यता भी है। तो कई बार क्वेश्चन आता है भाई कि सिंधु घाटी सभ्यता का दूसरा नाम क्या है? हड़प्पा सभ्यता है। और एक आपका एक इसको प्रथम नगरी नगरीकरणीय सभ्यता भी कहा गया है, कांस्य सभ्यता भी कहा गया है, सिंधु सरस्वती सभ्यता भी कहा गया है। तो इस सभ्यता का विकास सिंधु और घग्गर, जिसको हकड़ा और इसका प्राचीन नाम क्या था, सरस्वती के किनारे हुआ। तो सिंधु घाटी सभ्यता है, इसका विकास प्राचीन सरस्वती नदी के किनारे हुआ। यह सभ्यता सिंधु नदी घाटी में फैली हुई थी, इसलिए इसका नाम सिंधु घाटी सभ्यता रखा गया। प्रथम बार नगरों के उदय के कारण इसे प्रथम नगरीय नगरीकरण भी कहा जाता है।
सबसे पहली बार नगर, जो नगर है उनका उदय कौन सी सभ्यता में हुआ? सिंधु घाटी सभ्यता में, इसलिए इसको प्रथम नगरीकरण की सभ्यता भी कहा गया है। कई बार ऐसे भी पूछ लेते हैं कि भाई सिंधु घाटी सभ्यता ये कौन से काल में आती है, वो है आपका आद्य ऐतिहासिक काल, तो याद रखिएगा। प्रथम बार कांसे के प्रयोग के कारण इसे कांस्य सभ्यता भी कहा जाता है। इस सभ्यता को सिंधु सरस्वती सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। अब देखिए एक छोटा सा एग्जाम्पल है यहाँ पर, जो भीर भिरडाना है वह हरियाणा के फतेहाबाद जिले का एक छोटा सा गांव है। तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के अनुसार के शोध से पता चलता है कि दिसंबर 2014 में जो शोध हुआ था उसे पता चलता है कि सिंधु घाटी सभ्यता का अब तक का खोजा गया सबसे प्राचीन नगर भिरडाना है। कई बार क्वेश्चन पूछा गया ये कि सिंधु घाटी सभ्यता का अब तक का खोजा गया सबसे प्राचीन नगर भारत में कौन सा वह है? भिरडाना। तो आप इसको याद रखिएगा। अब देखिए सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में हमने संक्षिप्त रूप में थोड़ा सा यहाँ पे पता लगाया है, इसके बारे में विस्तृत तौर से आपको बहुत कुछ बताना है, वो आगे के वीडियोज़ में देखिएगा। अभी देखते हैं फिलहाल वैदिक काल। तो सिंधु सभ्यता के शहरों एवं प्रशासनिक व्यवस्था के पतन के बाद भारत में एक बार फिर से ग्रामीण सभ्यता का उद्भव हुआ, जिसके प्रवर्तक आर्य थे, जिसे वैदिक सभ्यता नाम दिया गया। यह सभ्यता प्राचीन भारत की सभ्यता है। वैदिक काल 1500 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक रहा। इस काल को वैदिक काल इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस काल में वेदों की रचना हुई थी। यह सभ्यता आर्यों की सभ्यता थी और वेदों की रचना वो वेद व्यास ने उत्तराखंड में की थी। और यहाँ पर एक क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, वेद व्यास जी का पूरा नाम कई बार पूछ लेते हैं। तो वेद व्यास जी का पूरा नाम है महर्षि कृष्ण देवप द्वैपायन वेद व्यास, महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेद व्यास। आर्य प्रवर्तक होने के कारण यह सभ्यता आर्य सभ्यता भी कही गई तथा इस काल के बारे में जानकारी के प्रमुख स्रोत वेद हैं, अतः इसे वैदिक सभ्यता या वैदिक संस्कृति कहा गया। यह सभ्यता सिंधु घाटी सभ्यता से काफ़ी भिन्न थी। सामान्यतः यह माना जाता है कि जिन विदेशी आक्रांताओं ने हड़प्पाई नगरों को नष्ट किया वे आर्य ही थे। ऋग्वेद में भी इस बात का उल्लेख किया गया है। ऋग्वेद में इंद्र को दास दस्युओं का नाश करने वाला अर्थात दस्युहन कहा गया है। ऋग्वेद में दास दस्युओं, हड़प्पाई जो लोग थे वो दास दस्यु थे। तो ऋग्वेद में दास दस्युओं के पूरों का भी वर्णन किया गया है। इन पूरों का विनाश इंद्र ने किया, जिस कारण इंद्र को पुरंदर कहा गया है। तो कई बार पूछते हैं परीक्षा में कि पुरंदर कौन था, वो था इंद्र। क्यों कहा गया? क्योंकि जो हड़प्पाई लोग थे उनके पूरों का, पूर किसे कहा गया है? नगरों को। तो उनके पूरों का विनाश करने के कारण इंद्र को पुरंदर कहा गया है। अब देखिएगा वैदिक काल है जो हम आगे पढ़ेंगे, इसको दो भागों में बांटा गया है, वो कौन कौन से हैं? ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। ऋग्वैदिक काल है वो है 1500 से 1000 ईसा पूर्व है, उत्तर वैदिक काल है वो है 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व है। तो हमारा वीडियो देखने के अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नए नए नोटिफिकेशन मिलें। और हमारे WhatsApp पे बने ब्रॉडकास्ट चैनल से जुड़ें, आपको वहाँ पे भी नए नए वीडियोस देखने को मिलेंगे। Facebook पे आप हमें लाइक और शेयर करें और Twitter पे आप हमें फॉलो करें। तो वैदिक काल है, सिंधु घाटी सभ्यता है, इन सब के बारे में भी हम पढ़ेंगे, तो देखते रहे YouTube channel India old age. धन्यवाद।